class 10 English medium के सभी परीक्षार्थियों का Dixit Classes में बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम आपको geography का 5 मार्क्स का सेकेंड पार्ट का सजेशन बताने वाले हैं कि 2024 में क्या आएगा। इसमें तो चैप्टर लिखने की ज़रूरत नहीं है, सब चैप्टर 5 का ही है। क्वेश्चन वाइज करके हम बोलते जाते हैं। पहला क्वेश्चन है, explain the major factors responsible for the development of iron and steel industry in eastern and central India. Eastern India करके ज़्यादा आता है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये इस बार ईस्टर्न और सेंट्रल दोनों आएगा, दोनों को आप पढ़ के जाएंगे। ईस्टर्न का तो ज़्यादा बुक में थोड़ा सेंट्रल का भी दिया हुआ है, उसको भी पढ़ के जाएंगे। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, give an account of the favourable fiscal conditions required for the cultivation of tea in India. Third number है, state the physiographic differences between the eastern and western coastal plains of India. और फोर्थ नंबर है, explain why cotton textile industry is extensively developed in western India. और five number, discuss the causes and problems of urbanisation in India. इसका कॉजेज भी देख लेंगे और इसका प्रॉब्लम भी देख लेंगे। कॉजेज पे स्ट्रॉन्ग गेस है, लेकिन प्रॉब्लम भी देख के जाएंगे। State the favourable fiscal conditions required for the cultivation of wheat. Tea पे ज़्यादा गेस है मेरा, लेकिन व्हीट भी हम दे दिए हैं। सेवन नंबर है, सेवन नंबर क्वेश्चन को देखिए हम तीन तरीके से लिखे हैं, तीनों में से कुछ भी आ सकता है। Explain the major factors controlling the climate of India. या तो क्वेश्चन ऐसे भी हो सकता है कि describe in brief the major characteristic features of Indian climate, और या तो फिर write the impact of monsoon on Indian climate या क्लाइमेट ऑफ इंडिया। ये तीनों में से, मतलब तीनों क्वेश्चन एक ही है, थोड़ा थोड़ा ये है, थोड़ा आंसर इधर उधर होगा, तीनों को आप पढ़ के जाएंगे। और आठ नंबर है, discuss the importance of transportation system in India. और लास्ट है, give a brief account of the physiography of western Himalaya of India. ये नौ क्वेश्चन मेरा सजेशन है और हम आशा करते हैं कि इसी में से आएगा, बाहर से नहीं आएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।